prove that 72 ka factorial by 36 ka factorial ka whole square minus 1 is divisible by 73 यह prove करना है तो देखो 72 ka factorial divided by 36 ka factorial का square है न इसको लिखेंगे 36 ka factorial into 36 ka factorial ठीक है? तो minus 1 है तो यह जो आ गया है इसको लिख सकते है ऐसा कि 72C36 ठीक है? तो इसी को formula ये होता है और minus 1 लिखा हुआ है ठीक है अब देखो एक property होता है कि ncr plus ncr minus 1 ये कितना होता है ये होता है n plus 1cr ये होता है न property अगर नीचे में consecutive रहेगा उपर same रहेगा तो उपर एक जादा हो जाएगा और नीचे में जो बड़ा है वो होता है तो इस property का हम use करके 70 72C36 है तो देखो ncr है न ncr इसको क्या लिखेंगे ncr को लिखेंगे n plus 1cr minus ncr minus 1 मतलब एक जादा होगा इससे मतलब 72C36 को लिखेंगे 73C36 minus यहाँ पर लिख देंगे 72C35 देखो r minus 1 है न तो यहाँ लिखते हैं 72C36 को लिखेंगे 73C36 minus 72C35 होगा और minus 1 का minus 1 है इसके बाद फिर से हम लिखेंगे 72C35 है न इसको इसी फामूला से इसी फामूला से तो यह हो जागा 73C35 minus 72C34 होगा एक कम हो जागा तो देखो 73C36 है minus यहाँ जो ब्रैकेट कर देंगे और यहाँ 72C35 को लिखेंगे 73C35 minus 72C34 ठीक है और minus 1 का minus 1 है इसको थोड़ा simplify करते हैं देखो 73C36 आएगा minus 73C35 आएगा और minus minus प्लस हो जाएगा और यहाँ 72C34 हो जागा लास्ट पे minus 1 है अब फिर देखो 73 सब को उपर मिलाना है तो यहाँ फिर 72C34 है इसको फिर से इस फामूला से हम ब्रेक करेंगे जब इसको उस फामूला से ब्रेक करेंगे तो कितना होगा देखो 73C36 है minus 73C35 है प्लस इसको लिखेंगे 73C34 माइनस यहाँ पे हो जाएगा 72C33 ठीक है अलास्ट में minus 1 है इसी तरीके से फिर से 72C33 है उसको explain करेंगे तो एक चीज़ नोटिस कर लो कि देखो उपर में सबका 73 आ रहा है और नीचे में एक घटते जा रहा है 36 है 35 है 34 है 33 है एक चीज़ और कि plus minus plus minus जा रहा है नीचे अ चलते जाएंगे तो आगे लास्ट में क्या आ जाएगा 73C36 माइनस 73C35 प्लस 73C34 माइनस 73 यहाँ पर हो जाएगा सी 33 हो जाएगा फ्लस इसके बाद क्या होगा 73C32 होगा इसी तर फिर minus होगा चलते जाएगा कहां तक जाएगा लास्ट में क्या हो जाएगा लास्ट में हो जाएगा 73C0 ठीक लास्ट माइनस 1 का माइनस 1 है तो वहाँ तक एकस्पेंड कर दिया वहाँ तक एकस्पेंड करने के बाद देखो यह जो 73C0 यह 1 होता है और यह 1 और 1 कर गया इसके पहले वड़ा जो टर्म हो लिख देते हैं तो वो टर्म कितना होगा माइनस और 73C1 होगा तो यह सब को अगर लिखते हैं फार्मूला बठा के तो यह कित सब्सक्रा जाएकश और उसाल इसके तो यह कितना हो जाएगाए जाएडिक यहां प्लस यह व्जू अ auto यहन फो टर्म काया हैं और यहां पर हो जाएगा व्जू इनियो हैius है माइनस यहाँ पर गतना होगा 73 का² divided by 40 का वोज़ Grüb 33 का 2 चलते जाग colleg验 से इस तरीके से लास्ट में ये जो ये है माइन Sag Mother लिखते है यहाँ माइनस होगा माइनस होगा उसके बाद ये होगा 73 का व्याद का 2 वोज़्वाइड बाइ 73 का factorial को लिखेंगे 73 into 72 का factorial लिख सकते हैं न तो 73 सब में आ जाएगा तो 73 हम common लेते हैं तो सबका उपर में बचेगा 72 का factorial divided by 37 का factorial into 36 का factorial ठीक है माइनस 72 का factorial divided by 38 का factorial into 35 का factorial प्लस और यहां हो जागा 72 का factorial by 39 का factorial into 34 का factorial ठीक है माइनस यहां हो जागा 72 का factorial by 40 का factorial into 33 का factorial ठीक है प्लस इचलते जाएगा तहांते जाएगा में हो जागा 72 का factorial divided by 72 का factorial into 1 का factorial ये हो जागा तो देखो ये क्या हो गया ये हो गया 73 into k where k is an integer क्योंकि ये जो चीज है ये solve करके एक integer की देने वाला है तो 73 एक factor हो गया it means it is divisible by 73 73 जैसे ही factor आया तो लिख सकते है ना कि divisible by 73 हो गया यही proof करना था कि question में था कि divisible by 73 proof करना हो गय के लिख भी के तोय दृनी में पोड़ सकता करने तो येया जहीं कि दमारेल में परन research एक जिए जहर देने गिए 25 रभी की रकर मेंशतना हो जोगया में थावागा में तो ते फो देने प esimerkफ़तना है